Hello friends, my name is Mahipal Singh. I welcome you on Guidely YouTube channel. मैं आज आपको इस वीडियो में algebra से रिलेटेड जो सीरीज बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, जिसको आप सर्ड्स एंड इंडिसेज में भी काउंट कर सकते हैं, algebra में भी उसको आप ऐसे बोल सकते हो एक नॉर्मल मिक्स सीरीज टाइप का है जिसमें कहीं मल्टीप्लिकेशन है, कहीं एडिशन वाला पार्ट आता है, राइट। तो उनमें कैलकुलेशन थोड़ी ज़्यादा होती है, उस टाइप के क्वेश्चंस को हम डायरेक्टली कैसे कर सकते हैं वो हम इस वीडियो में देखेंगे। तो आप लास्ट तक वीडियो देखिएगा, डेफिनेटली आपको कहीं ना कहीं एक या दो क्वेश्चन जो algebra में आते हैं हर एग्जाम में, वो आप बहुत पाँच से सात सेकंड में कर पाएंगे। चलिए क्वेश्चन पर मूव करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन आपके पास सामने है, one by thirty plus one by forty two plus one by fifty six plus one by seventy two plus one by ninety plus hundred and ten. इसको सॉल्व करना है। अगर मान के चलो इसको डायरेक्टली, आसान क्वेश्चन है डेफिनेटली, राइट, लेकिन इसको एलसीएम लेके मैं कैलकुलेट करना स्टार्ट कर दूंगा तो बड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा सॉल्व करना, राइट। तो हमेशा हम इनको स्प्लिट करके देखते हैं कि कहीं कोई पैटर्न तो नहीं बन रहा है। स्प्लिट करने की कोशिश करेंगे, स्प्लिट करने की कोशिश करेंगे, उसी में आपको कुछ सर्च करना पड़ेगा कि क्या पैटर्न बन सकता है। अब देखिए यहां पर अगर मैं थर्टी को स्प्लिट करता हूं तो सिक्स इंटू फाइव भी हो सकता है, five into six, three into ten भी हो सकता है, one into thirty, two into fifteen भी हो सकता है। और ये वाला पार्ट है, ये सिक्स इंटू सेवन, तो एक पैटर्न सा नजर जहां आए उस वाले पार्ट में हमें सॉल्व करना है। तो यहाँ पर ये सिक्स सेवन आ जाएगा, ये सेवन एट आ जाएगा, ये एट नाइन आ जाएगा, ये नाइन टेन आ जाएगा और ये टेन इलेवन हो जाएगा। तो पैटर्न आपको दिख गया। अब देखिए वन बाई थर्टी कैसे बना होगा। अब जब आप इसको दो पार्ट में स्प्लिट कर लेते हैं तो पहला जो टर्म बनता है वो वन बाई फाइव और माइनस दूसरा टर्म बनेगा वो। अगर दो ही नंबर है, अगर ये तीन टर्म में स्प्लिट होता तो उसके लिए पहले दो टर्म और लास्ट के दो टर्म फर्स्ट, फर्स्ट और सेकंड टर्म बनाते हैं स्प्लिट करने के लिए। और इसी तरीके से क्या बना होगा, one by six minus one by seven. ऐसे ही आगे वाला टर्म क्या रहा होगा, one by seven minus one by eight. अगर मान के चलो तीन ही टर्म होते तो सिक्स से सिक्स कैंसिल आउट हो जाता, सेवन से सेवन, तो फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म केवल बचता आपका। समझ में आ रहा है? अब आप देखिए इसका फॉर्मूला क्या कहता है। इसका फॉर्मूला होता है कि जो ये दो टर्म आपने लिखे हुए हैं ना, ये जो दो टर्म लिखे हुए हैं, इनका कुछ भी डिफरेंस, इनका क्या लेना है, सिक्स माइनस फाइव, इन दोनों का डिफरेंस लेना है और उस डिफरेंस को क्या करना है, वन अपॉन डिफरेंस यहां रखना है।
और फिर ये जो फर्स्ट टर्म बच रहा है आपका ये, और सीरीज में जो लास्ट में लास्ट टर्म है वन बाई इलेवन है ना, वो यहाँ पर माइनस के फॉर्मेट में आएगा क्योंकि यहाँ बीच बीच में माइनस चल रहा है। तो आपका डायरेक्टली क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। डिफरेंस तो आपका था वन अपॉन वन और आपके पास ये क्या जाएगा फिफ्टी फाइव, इलेवन माइनस फाइव, आपका आंसर आ जाएगा six by fifty five.
आएगा तो एक आएगा और सात में से
I hope आपको क्लियर हुआ होगा थोड़ा पार्ट, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और आपका और बेटर क्लैरिटी आएगी यहाँ पर।
Then which number will be the greatest among them? यहाँ पर
देखिए मैंने क्या कहा था, पहला जो टर्म बनेगा वो वन अपॉन वन, दूसरा जो टर्म बनेगा वन बाई फोर, राइट, दूसरा जो टर्म बनेगा वन अपॉन फोर minus one upon seven, और बीच में यहाँ पर ना इनका प्लस चल रहा है।
बनाना, पूरा बनाना, ये रहा और ये रहा आपका एप्पल। भैया वो गलत हो जाएगा। यहाँ पे क्या होगा, ना तो पहला ना तो दूसरा ना तो तीसरा, कोई भी इनमें से ट्रू नहीं हो रहे हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि क्या है।
अगर दो ही टर्म होते तो one upon four, one upon four cancel out हो जाता, इसी तरीके से चलता।
next question क्या है, नो फ्राइडे is Sunday.
लेकिन देखिए इसको जब मैं सॉल्व करूंगा तो वन बाई फोर और वन बाई ट्वेंटी एट नहीं आएगा, ये आपका आएगा थ्री बाई फोर और ये भी आपका आएगा थ्री बाई ट्वेंटी एट।
बनाओ फटाक से। नो।
तो देखिए ये जो डिफरेंस है इन दोनों का डिफरेंस, फॉर्मूला क्या कहता था, one upon difference of the first, ये जो नंबर्स है वन और फोर इनका डिफरेंस लेना था आपने, डिफरेंस लेना था तो डिफरेंस आपने ले लिया, राइट। अब अब फॉर्मूला क्या कहता था, यहाँ पर जो पहला टर्म है और यहाँ पर जो लास्ट में अप टू फाइव टर्म बोल रहा है, तो पहला टर्म एक चार फिर सात तीन तीन बढ़ रहा है तो फिर दस तेरह बनेगा, फिर तेरह और सोलह बनेगा, तो लास्ट में क्या आएगा सिक्सटीन, तो माइनस वन अपॉन सिक्सटीन रखना था, राइट। अब देखिए डिफरेंस यहाँ पर अलग था, वहां पर तो वन था तो कोई फर्क नहीं पड़ा था, लेकिन यहाँ पर फर्क पड़ेगा। तो आपके पास क्या आ जाएगा fifteen by sixteen into one by three, तो आपका आंसर आ जाएगा फाइव बाई सिक्सटीन। समझ में आ रहा होगा आपको, क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट वाला पार्ट मूव करते हैं। देखिए हर एक क्वेश्चन ना आपका कहीं ना कहीं एग्जाम में आ चुका है। अब इस वाले पार्ट को करें तो इस वाले पार्ट को करें तो देखिए one into four, one into two, four into seven. अब आप देखो अल्टरनेट सीरीज चल रहा है, तो इसमें दो सीरीज इंक्लूड कर दिए हैं। अब उन दोनों सीरीज को आप अलग-अलग करके लिख लो, फिर वो एडिशन का फॉर्मूला लगा दो, बड़े आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अब आप देखिए पहला सीरीज क्या है आपका one plus one into four plus one upon four into seven, इसका एडिशन अभी अभी आपने किया था सेवन इंटू टेन। अब इसका लास्ट टर्म क्या आएगा वो अभी हम देख लेंगे। और एक है आपके पास one into two plus one upon two into three in the same way. अब देखिए स्टार्ट कहां से हुआ है, यहां से हुआ है, और आपको कितने टर्म्स तक बोल रहा है, नौ टर्म्स तक, नाइनटीन टर्म्स तक बोल रहा है। तो अगर एक टर्म ये आए और एक ये आए तो दो ऐसे साइकिल नौ कंप्लीट हो जाएंगे और उसके बाद वापस से यही आएगा। मतलब इस सीरीज का टेंथ टर्म यहां पर आना चाहिए इस सीरीज का टेंथ टर्म यहाँ पर आना चाहिए और इस सीरीज का नाइन्थ टर्म यहाँ पर आना चाहिए। तो वन टू थ्री, तो यहाँ पर जो नाइन्थ टर्म होगा वो आपका क्या होगा, नाइन इंटू टेन, क्योंकि एक दो तीन इस तरीके से नौ टर्म हो जाएंगे। यहाँ पर एक चार फिर सात फिर तेरह फिर इस तरीके से चल रहा है ना। तो आपका जो पहला टर्म है वो क्या है, वो एक है फिर तीन है, तो आपका थ्री एक्स के मल्टीपल्स बढ़ रहे हैं। जीरो होता है तो वन होता है, एक होता है। तो यहाँ पर ये पहला टर्म का क्या होता है, एक्स अगर जीरो होता है तो आपका पहला टर्म होता है, राइट, क्योंकि आपका थ्री एक्स प्लस वन के फॉर्मेट में चल रहा है। तो जीरो हो गया तो पहला टर्म, वन हो गया तो आपका दूसरा टर्म, और टू हो गया three into two plus one हो गया तो आपका तीसरा टर्म आता था। तो आप देखिए यहाँ पर जीरो पर वन, तो यहाँ पर थ्री इंटू अगर आप नाइन कर दें, जीरो पर वन आ रहा है तो नाइन पर क्या आएगा, टेंथ टर्म आएगा ना, तो आपका प्लस वन, तो आपका ट्वेंटी एट और इंटू क्या बनेगा थर्टी वन, क्योंकि तीन तीन का गैप चल रहा है। तो लास्ट में यहाँ पर क्या आ रहा होगा, ट्वेंटी एट इंटू थर्टी वन। तो ये सीरीज कैसे बन रही है वो मैंने आपको बता दिया। अब देखिए पहली सीरीज का सम क्या होगा, वन अपॉन डिफरेंस, डिफरेंस क्या है आपका वन, और ये डिफरेंस आपको समझ में आ रहा है, डिफरेंस क्या था आपका थ्री है, तो वन अपॉन थ्री आ गया, राइट। अब पहला टर्म क्या है, वन अपॉन वन है, लास्ट टर्म क्या है, one upon thirty one, right, plus. अब आप देखिए कि ये वाली सीरीज चल रही है, इसमें तो डिफरेंस क्या है, इनका डिफरेंस तो वन और टू का तो एक ही डिफरेंस है, तो ये वन अपॉन वन आएगा, one upon one minus, minus में क्या आएगा वन बाई टेन। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब जब आप इसको सॉल्व कर रहे होंगे तो थर्टी वन माइनस वन, तो मैं सीधे सीधे लिख रहा हूँ वन बाई थर्टी इंटू ये थर्टी बाई थर्टी वन आने वाला है, प्लस ये वाला जो पार्ट आने वाला है वो आपके पास आने वाला है नाइन बाई टेन, क्योंकि वन बाई वन, और ये आपके पास टेन टाइम्स कट जाएगा। तो अब आप देखिए यहाँ पर इसका एलसीएम ले लेता हूं मैं तीन सौ दस, तीन सौ दस एलसीएम ले ले, राइट। तो अब आप देखिए ये दस बार कटेगा और ऊपर तो हंड्रेड आ जाएगा, और ये दस से इकतीस बार कटेगा और नौ का मल्टीप्लाई करेंगे तो टू सेवेंटी नाइन आने वाला है। तो देखिए three seventy nine upon three hundred and ten, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, बी। तो ये सीरीज का लास्ट टर्म कहाँ तक जाएगा, किस तरीके से सॉल्व करना है, ये आपको मैंने बता दिया। अब तीन तीन टर्म्स वाले क्वेश्चंस को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। देखिए अगर तीन तीन का या चार चार का सीरीज आए तो इसमें फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म पहले कैसे बनाते हैं। तो देखिए फर्स्ट टर्म यहां पर कैसे बनाएंगे, मैं कलर चेंज कर लेता हूं थोड़ा, इसको रब कर लेता हूं।
तो आपको एकदम क्लियर दिखेगा कि कैसे आपके फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म बन रहे हैं। तो फर्स्ट टर्म जो बनेगा ना वो इन दो के मल्टीप्लिकेशन से बनेगा, फिर आपका जो सेकंड टर्म बनेगा ना वो इन दो के मल्टीप्लिकेशन से बनेगा, मतलब टू दोनों में कॉमन है। और अगर चार टर्म होते तो पहले तीन फिर लास्ट के तीन, समझ में आ रहा है? तो पहला टर्म क्या बनेगा ऐसे one by two minus one by six, तो पहले दो क्या है वन इंटू टू और two into three one by six. अब आप देखिए इन दोनों में ये फर्स्ट टर्म है और यहाँ पर लास्ट टर्म क्या है थ्री, तो इन दोनों में जो गैप है वो क्या है टू का। वो गैप क्यों ले रहे हैं उसका समझ में आएगा आपको जब मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ ना, तो ये three minus one two by six बनेगा कि नहीं बनेगा, टू बाई सिक्स, लेकिन मेरे को तो वन बाई सिक्स चाहिए, तो टू को कट करने के लिए कुछ पार्ट चाहिए ना, तो इन दोनों का डिफरेंस लेते हैं। तो आपका जो फॉर्मूला जो बनने वाला है वो क्या बनने वाला है कि one upon difference of first, ये फर्स्ट नंबर है और ये यहां पर लास्ट नंबर है, ये फर्स्ट टर्म की बात कर रहे हैं। अब जो लास्ट टर्म है, लास्ट टर्म में वो क्या होगा, लास्ट टर्म में ये लास्ट टर्म बनेगा और उससे पहले वाला टर्म ये बनेगा, ऐसे चलेगा one by twelve minus one by twenty. और ऐसे ही अगर यहां पर ये वाला पार्ट है तो ये वाला पार्ट बनेगा और ऐसे बनेगा one by twenty minus one by thirty, तो वहां पर लास्ट में थर्टी आएगा। तो अब आप देख लो यहां पर किस तरीके से चलेगा। तो यहां पर ये वाला पार्ट क्या आएगा वन बाई टू माइनस, लास्ट में उधर वन बाई थर्टी बनने वाला है, और डिफरेंस क्या आ रहा था आपका, यहाँ पर डिफरेंस पहला टर्म और दूसरा लास्ट वाला टर्म, तो यहाँ पर डिफरेंस है टू। तो अब आप सॉल्व कर लो, तो पंद्रह माइनस एक, तो आपका जो आंसर आने वाला है चौदह, तो दो से ये चौदह सीधे सीधे सेवन बाई थर्टी आने वाला है, सेवन बाई थर्टी आपका आंसर आ गया। अदरवाइज क्या करता, आपको कैलकुलेशन बहुत ज्यादा करनी पड़ती इस टाइप के क्वेश्चंस में, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, अब और क्लियर होगा। पहला टर्म वन बाई थ्री, दूसरा टर्म एक बटा पंद्रह, और अप टू टेन टर्म जाना है। तो देखिए एक एक है तो फिर क्या बन रहा होगा, दस गुणा क्या बनेगा आपका, दो दो से डिफरेंस है बारह, और फिर क्या बनेगा पांच और सात तो चौदह। तो इस तरीके से चलेगा ना। पहला टर्म वन थ्री फाइव, फिर दूसरा टर्म थ्री, तो आपका दो दो के गैप से बढ़ रहा है, पहला वन आया फिर थ्री आया तो दो का गैप हुआ। तो ऐसे देख लो two x plus one format में बन रहा है। इसको मैं एक बारी रब कर देता हूं।
ये वाला पार्ट ऐसे बन रहा है। तो यहाँ पर वन, यहाँ पर अगर जीरो की वैल्यू पुट करते हैं, यहाँ पर अगर जीरो की वैल्यू पुट करते हैं तो पहला टर्म आ रहा है। अब आपको कितना टर्म चाहिए, दस टर्म चाहिए ना, तो पहला जो टर्म जीरो रखने से आ रहा है और आपको टेंथ टर्म चाहिए तो यहाँ पर नाइन रखने से आएगा plus one, that means nineteen पहला नंबर होना चाहिए, नाइनटीन फिर ट्वेंटी वन फिर ट्वेंटी थ्री। तो इस और लास्ट टर्म में पहला टर्म ये बनेगा और ये वाला टर्म बनेगा, तो one upon nineteen into twenty one minus twenty one upon twenty three, इस तरीके से बनेगा, one upon twenty one into twenty three. तो अब देख, अब यहाँ पर देखो एक का डिफरेंस और पांच का डिफरेंस लेना है, तो डिफरेंस क्या हो गया फोर, तो डिफरेंस आ गया। पहला टर्म क्या है वन बाई थ्री, दूसरा टर्म क्या है आपका one upon twenty one into twenty three, इसको आपको सॉल्व करना है। तो वन अपॉन फोर, देखिए ये, ये आपका twenty one into twenty three कितना होता है आपका फोर एटी थ्री होता है, तो ये सात बार तो ये आएगा one sixty one minus one, right. तो one sixty upon four eighty three into one by four भी था, तो ये चालीस बार कटेगा। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। तो आपका आंसर होगा forty by four eighty three. समझ में आ गया? आई होप इस टाइप के क्वेश्चंस को अब आप आसानी से कर पाओगे। और हर क्वेश्चन कहीं ना कहीं, ये एसएससी 2017 का था, पीछे वाला क्वेश्चन आपका 15 का था, लास्ट वाला क्वेश्चन आपका 16 का था, इससे पहले वाला क्वेश्चन आपका rrb जेई का था, जो रेलवे का जेई का एग्जाम होता है जूनियर इंजीनियर्स का, वो था, और इससे पहले वाला क्वेश्चन 2013 में आया था। तो सभी क्वेश्चन कहीं ना कहीं हर एग्जाम में आपके आ चुके हैं। के क्वेश्चंस को किस तरीके से हम करते हैं वो आपको समझ में आ गया होगा। तो इन, इस वीडियो को आप अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, आ, शेयर करें फेसबुक पर, अपने ग्रुप्स में, सो that सभी को ये वीडियो आराम से अवेलेबल हो, हो पाए। Thank you, bye bye and take care.